हेलो दोस्तों, वेलकम टू English गुरुकुल। दोस्तों, अभी हम cultural diversity, linguistic plurality and literary traditions in India इस बुक को पढ़ रहे हैं। इस वीडियो में हम Raghuvir Sahay इनके द्वारा लिखी हुई Hindi इस पोएम को पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में हम Raghuvir Sahay इनके जीवन के बारे में कुछ दिलचस्प बातें जानेंगे। सेकंड पार्ट में हम इस कविता के बैकग्राउंड के बारे में बात करेंगे और थर्ड एंड लास्ट पार्ट में हम इस कविता का लाइन बाय लाइन मीनिंग पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Raghuvir Sahay इनका जन्म 1929 में आज की तारीख के लखनऊ इस शहर में हुआ था। इन्हें अक्सर लोग आम इंसान का कवि इस नाम से भी जानते हैं। इसके पीछे एक सहज सा रीजन ये था कि जिन विषयों को आम तौर पर कोई अन्य कवि नहीं लिखा करता था, उन विषयों के ऊपर Raghuvir Sahay कविताएँ किया करते थे। अपनी कविताओं के थ्रू वो आम इंसान के दर्द को पर्दे पर लाने की कोशिश करते थे। अक्सर जो पॉलिटिकल पावरफुल लोग होते हैं, जैसे कि राजनीति में काम करने वाले लोग होते हैं, वो कहते एक हैं और करते कुछ और ही है। तो इनकी इस हिपोक्रेसी को भी वो आम इंसान तक पहुंचाने की कोशिश किया करते थे, क्योंकि वो ना सिर्फ एक कवि थे बल्कि एक एडिटर इन चीफ भी थे। अपने दीनबंधु इस न्यूज़पेपर के थ्रू वो आम इंसानों तक ऊपर की आवाजें नीचे पहुंचाते, वही आम इंसान की आवाजों को वो ऊपर शासन तक भी पहुंचाने का काम करते थे। अपनी इस कविता के अंदर वो Hindi इस भाषा के ऊपर जो एक विवाद हुआ था, उस विवाद के ऊपर अपने विचारों को व्यक्त करने जा रहे हैं। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और Hindi इस कविता के बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि 1947 में जब हिंदुस्तान को आजादी मिली थी, तो हिंदुस्तान को आजादी मिलने के कुछ महीने पहले ही एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली स्थापित की गई थी। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मस-, मकसद ये था कि वहां पर सब लोग मिलकर भारत के लिए एक संविधान की निर्मित करें। लेकिन जब बात संविधान लिखने की आती है तो जाहिर सी बात है किस भाषा में संविधान लिखा जाना चाहिए, ये सबसे पहला सवाल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर उठाया गया। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल था क्योंकि भारत एक बहुत ही बड़ा देश है। 1947 के उस दौर में हिंदुस्तान में लगभग 32 करोड़ की आबादी रहा करती थी और इन 32 करोड़ की आबादी में भी लगभग 40% आबादी Hindi भाषा बोलती थी और बाकी की 60% आबादी अन्य भाषाएं बोला करती थी, जिसमें बंगाली, मराठी और अन्य भाषाएं भी शामिल है। तो ऐसे में जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक प्रस्ताव रखा गया कि संविधान को Hindi भाषा में लिखा जाए, तो उस पे जो Hindi क्षेत्र में रहने वाले नेता थे और वहां के सपोर्टर थे, उनकी ओर से बहुत ज्यादा सपोर्ट आया, लेकिन बाकी के मेंबर्स की ओर से विरोध होने लगा। तो यहां पर Hindi इस विषय को लेकर काफी चर्चा होने लगी और फिर आखिर में यह तय हुआ कि क्योंकि Hindi ये मैक्सिमम लोगों को रिप्रेजेंट नहीं करती है, इस वजह से Hindi भाषा में संविधान को नहीं लिखा जाएगा। साथ ही साथ Hindi को राष्ट्रभाषा या फिर नेशनल लैंग्वेज का भी दर्जा नहीं दिया जा सकता, क्योंकि 50% से ज्यादा आबादी Hindi नहीं बोलती है। ऐसे में हम आज भी ये देखते हैं, ये आज की तारीख तक भी भारत की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है और लंबे दौर तक Hindi को राष्ट्रभाषा बनाया जाए, इस तरह की आवाजें अक्सर उठा करती थी। 1947 के इस दौर में जब Hindi को राष्ट्रभाषा नहीं घोषित किया जाएगा, इस तरह की घोषणाएं बाहर आई, तो ऐसे समय पर Raghuvir Sahay Hindi इस पोएम में अपने विचारों को व्यक्त कर रहे हैं, जिनमें वो पॉलिटिकल नेताओं की हिपोक्रेसी को आम इंसान तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए अब स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और Hindi इस पोएम का लाइन बाय लाइन मीनिंग पढ़ते हैं। दोस्तों, Raghuvir Sahay के English और Hindi इन दोनों विषय को अगर हम विचार जानना चाहें तो उनकी एक छोटी सी कविता है जिसमें वो कहते हैं, अंग्रेजों ने अंग्रेजी पढ़ाकर प्रजा बनाई, अंग्रेजी पढ़ाकर अब हम प्रजा बना रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम ये जान पाते हैं कि Raghuvir Sahay मूलतः एंटी English व्यक्ति थे। अब चलिए इस पोएम को पढ़ते हैं जो कि Raghuvir Sahay इनके द्वारा लिखी हुई Hindi नामक कविता का ही एक English ट्रांसलेशन है। उनकी ओरिजिनल कविता आप मैंने नीचे दिए गए लिंक पे से पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब लाइन बाय लाइन मीनिंग शुरू करते हैं। We were fighting a language battle to change society. दोस्तों, पहले ही लाइन से हमें जान पाते हैं कि यहाँ पर Raghuvir Sahay आम इंसान की बात कर रहे हैं। यहाँ पे अपने पहले ही वर्ड के तौर पर वो वी शब्द का प्रयोग करते हैं और यहाँ पे वी में वो हम यानी कि मैं और आप, ये सब मिलकर, तो यहाँ पे आप है आम इंसान। तो यहाँ पर Raghuvir Sahay ये कहना चाह रहे हैं कि आम इंसान जो लड़ाई लड़ रहा था वो एक भाषा की लड़ाई लड़ रहा था। तो यहाँ पे कौन सी लड़ाई की बात हो रही है? जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर एक डिस्कशन हुआ था कि कौन सी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाए।
तो उस लड़ाई के बारे में यहाँ पर वो बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम लोग जो लड़ाई लड़ रहे थे उसका मकसद था कि हम Society को, समाज को चेंज करें, Society के अंदर हम बदलाव लाए। लेकिन आगे वो कहते हैं, but the question of Hindi is no longer simply a question of Hindi, we have lost out. और अब यहाँ पर वो कहते हैं कि यहाँ पर अभी Hindi को राष्ट्रभाषा बनाया जाना या ना बनाया जाना, ये सवाल अभी सिर्फ Hindi या सिर्फ एक भाषा तक सीमित नहीं है, बल्कि अभी ये एक बहुत बड़ा सवाल हो चुका है। हम यहाँ पर हार चुके हैं। कहीं ना कहीं यहाँ पर वो ये कहना चाहते हैं कि हम एक स्वतंत्र राष्ट्र है, हिंदुस्तान अब एक स्वतंत्र देश है, और फिर भी जो जिन लोगों ने हमें गुलाम बनाया था उन्हीं लोगों की भाषा को हम अपने संविधान लिखने के लिए उपयोग कर रहे हैं, तो क्या हम सही में आजाद हुए हैं? तो इस सेंस में वो कह रहे हैं कि हम हार चुके हैं। अगले स्टांजा में उनका रवैया और उनके विचार कुछ अन्य टॉपिक पर शिफ्ट होते हुए दिखते हैं और यहाँ पर वो कहते हैं, O good soldier know when you are beaten. और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि ओ गुड सोल्जर, यहाँ पे हर एक व्यक्ति को, हर एक आम इंसान को वो सोल्जर कह रहे हैं, सैनिक कह रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि हर एक अच्छे सैनिक को ये पता होता है कि कब वो हार मान चुके हैं या फिर कब वो हार चुके हैं। तो यहाँ पर जब यहाँ पर उनकी ये मांग नहीं कि सिर्फ Hindi को ही राष्ट्रभाषा बनाया जाए, बल्कि वो ये चाहते थे कि अंग्रेजी ये सारे देश का रिप्रेजेंटेशन करने वाली भाषा नहीं हो सकती। हम एक स्वतंत्र भा-, देश है और हमारे स्वतंत्र देश की अपनी खुद की भाषा अपने संविधान को लिखने के लिए उपयोग में लानी जाए, लाई जानी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। और इसलिए वो कह रहे हैं कि अभी हम हार चुके हैं, हम मतलब यहाँ पे पूरा देश ही हार चुका है। And now that question which we just referred to in connection with the so-called language battle, let's put it this way. और यहाँ पर अब वो कह रहे हैं कि ये जो भाषा का वाद था, जो भाषा का विवाद था, अब ये सिर्फ भाषा का विवाद नहीं रहा है, ये अब अखंड राष्ट्र का विवाद हो गया है, ये देश की एकता का, अखंडता का ये सवाल हो गया है। और इसीलिए वो कहते हैं कि अब फिर से एक बार हम उस सवाल के ऊपर जाते हैं जो कि सो कॉल्ड, यहाँ पर वो कह रहे हैं जिसको कि तथाकथित सो कॉल्ड लैंग्वेज बैटल के नाम से भी जाना जा रहा है। और वो कह रहे हैं कि let's put it this way, और चलो अब उसी सवाल को हम एक अन्य तरीके से, एक अन्य नजरिए से पेश करने की कोशिश करते हैं।
और वो कहते हैं were we and those on behalf of whom we fought the same folk. अब वो कहते हैं कि वी यानी हम लोग, हम आम, आम इंसान जो स्वतंत्रता के लिए, आज़ादी के लड़ाई कर, के लिए लड़ाई कर रहे थे, हम आम इंसान लोग और उन लोगों के बिहाफ में, यानी कि हमारे नेताओं के कहने पे जिनके बिहाफ में हम लोग लड़ रहे थे, क्या हम आम इंसान और ये नेता लोग, क्या हम सब सेम व्यक्ति थे? क्या हम सब बराबर थे? और were we in fact the agents of our oppressors, sympathetic, well-meaning, well-schooled agents? या फिर हम वेल स्कूल्ड एजेंट्स थे, हमारे नेताओं ने, हमारे लीडर्स ने हमें जो कुछ पढ़ाया, बस हम उनके पढ़ाए अनुसार ही हम एक्शंस ले रहे थे, या फिर क्या हम भी उन्हीं की तरह उन्हीं के लेवल पर लड़ रहे थे? तो यहाँ पर कहीं ना कहीं वो एक हिपोक्रेसी की तरफ, अ, दिशा निर्देश कर रहे हैं, क्योंकि वो ये सोच रहे हैं कि जो, जो लोग वहाँ पर पॉलिटिकल पावर में बैठे हुए हैं, जो लोग नेता हैं, वो लोगों की आज़ादी को लेकर सोच कुछ अन्य थी, कुछ अलग सोच थी। उनके लिए आज़ाद होने का मतलब सिर्फ ये था कि अंग्रेज यहाँ से निकल जाए और पॉलिटिकल पावर अब उनके हाथ में आ जाए। लेकिन आम इंसान के लिए आज़ादी का मतलब सिर्फ पॉलिटिकल पावर से नहीं है, बल्कि अपने खुद के रिप्रेजेंटेशन से है। और खुद के रिप्रेजेंटेशन का एक बहुत बड़ा पहलू अपनी खुद की भाषा होना ये हो सकता है। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि हम लोग जो अपने नेताओं के कहे अनुसार लड़े जा रहे थे, यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारा उद्देश्य और जो हमारे नेता थे उनका उद्देश्य कुछ अलग था। इस दिशा में वो हमें बात करने की कोशिश कर रहे हैं। Those who are the masters are slaves. और यहाँ पर वो कह रहे हैं कि वो मास्टर्स, जो भी लोग अभी मास्टर्स हैं, यानी कि जो भी लोग अभी पॉलिटिकल पावर में हैं, जो भी लीडर्स हैं, वो भी स्लेव्स हैं। वो किनके स्लेव्स हैं, ऐसा वो यहाँ पे कहना चाह रहे थे। तो कहीं ना कहीं ये जो नेता लोग हैं, ये सारे नेता लोग मिलकर अपने देश के लिए एक राष्ट्रभाषा नहीं चुन पा रहे हैं, और ये लोग अंग्रेजी भाषा को ही अपनी राष्ट्रभाषा के तौर पर संविधान लिखने के लिए उपयोग में ला रहे हैं। तो ये लोग तो एक्चुअल में स्लेव्स हैं, ऐसा वो कहना चाह रहे हैं। Their slaves are those who are not masters. और वो कह रहे हैं कि उनके जो भी स्लेव्स हैं, उनके नीचे जो भी, अ, आम इंसान है, वो ऐसे है जो कि मास्टर्स नहीं है, क्योंकि अभी इनके हाथ में भी अपनी भाषा का कंट्रोल नहीं है। If Hindi belongs to the masters, then in what language shall we fight for freedom. और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर Hindi सिर्फ मास्टर्स लोगों को बिलोंग करती है तो हमें किस भाषा में अपनी आज़ादी के लिए लड़ना चाहिए।
The demand for Hindi is now a demand for better treatment, not rights put by the agents to their slave masters. और यहाँ पर वो कह रहे हैं कि जो Hindi को राष्ट्रभाषा बनाई जानी चाहिए, ये जो डिमांड है, ये एक, ये डिमांड अभी एक बेटर ट्रीटमेंट देने की डिमांड है कि एक आम इंसान को राष्ट्रीय राजनीति में, राष्ट्रीय स्तर पर उनकी भाषा को एक पहचान देने की, उनको इक्वल ट्रीटमेंट देने की, बेटर ट्रीटमेंट देने की ये मांग है। Not rights put by the agents to their slave master. और वो कह रहे हैं कि जो ये एजेंट्स है, एजेंट्स, एजेंट्स यहाँ पर कौन है? एजेंट्स है जो आम नेता है, एम एल एज वगैरह, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बैठे हुए लोग हैं, और उनके स्लेव मास्टर्स कौन है? जो बड़े-बड़े मुख्य नेता हैं। तो वो कह रहे हैं कि जो ये एजेंट्स है वो जो भी मांगे अपने स्लेव मास्टर्स को यानी बड़े नेताओं को रख रहे हैं, वो, वो राइट की यहाँ पर बात नहीं है, यहाँ पे बेटर ट्रीटमेंट की बात हो रही है। They use Hindi in place of English, while the fact is that their masters use English in place of Hindi. अब यहाँ पर वो कह रहे हैं कि जो आम नेता है वो Hindi भाषा में बात करने की कोशिश करते हैं, Hindi भाषा में वो एक्सप्रेस करते हैं, वही जो उनके मास्टर्स हैं, जो बड़े-बड़े नेता हैं, वो English भाषा का उपयोग करते हैं। The two of them have struck a deal. और यहाँ पर कहीं ना कहीं वो कहना चाह रहे हैं कि जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, जो पॉलिटिकल will power है, कहीं ना कहीं उनके बीच में ये डील तय हो गई है भाषा को लेकर। अभी कहीं ना कहीं उन लोगों ने अपना एक नजरिया तय कर लिया है और यहाँ पर जो आम नेता है वो बड़े नेताओं के साथ विरोध में नहीं जा रहे, वो आम इंसान की मांगों को बड़े नेताओं तक नहीं पहुंचा रहे हैं। He who exposes this hypocrisy will dispose of Hindi slavery. This will be the one who, when he speaks Hindi, will show us what simple folk really feel. और यहाँ पर वो करे कि ये जो हिपोक्रेसी है, जो हिपोक्रेसी कहना एक और करना एक, ये जो पॉलिटिकल सर्कल में चल रहा है, ये जो कोई भी इस हिपोक्रेसी को एक्सपोज करेगा, उजागर करेगा, वो Hindi की स्लेवरी को, Hindi की गुलामी को वो मिटा देगा, Hindi को वो आज़ादी देगा। और ऐसा व्यक्ति वो कौन होगा? This will be the one. और वो ऐसा एक व्यक्ति होगा जो जब वो Hindi बोलेगा तो उस वक्त वो जो भी एक आम इंसान महसूस करता है उस आम इंसान की भावनाओं को एक्सप्रेस कर पाएगा, उजागर कर पाएगा। तो इस पूरे पोएम को जब हम पढ़ते हैं तो हम ये समझते हैं कि Raghuvir Sahay, हम ये कहना चाह रहे हैं कि आम इंसान की जो मांग है Hindi को लेकर, उस मांग को कहीं ना कहीं पॉलिटिकल सर्कल में, बड़े-बड़े नेताओं के चर्चों में उसे उतनी अहमियत नहीं दी जा रही है। कहीं ना कहीं वे सोच रहे हैं कि जो नेता लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ पावर की तरफ दौड़ रहे हैं, ना कि आम इंसान के राइट्स की तरफ या फिर आम इंसान की बेटर ट्रीटमेंट की तरफ। और ऐसे में Raghuvir Sahay ये चाहते हैं कि Hindi को नेशनल लैंग्वेज का दर्जा इसलिए दिया जाना चाहिए कि जब Hindi को नेशनल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाएगा तो वो एक आम इंसान को इक्वल राइट देने जैसी बात होगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं अंत करना चाहूंगा। अगर आपके कुछ डाउट्स है और कमेंट्स है तो जरूर पूछिए, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।